हेलो दोस्तों मैं हूँ सुधीपवान रॉय और medicineside.com के एक नया fresh वीडियो में आप साब का स्वागत। इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप लोगों को जान लेना चाहिए कि इस वीडियो में हम लोग जिस medicine या फिर health care products के बारे में बात करेंगे बोस्रिप educational purpose के लिए बनाया गया है सिर्फ इस वीडियो के basis पर आप लोग कोई भी medicine या फिर health care products को इस्तेमाल ना करें कोई भी medicine या फिर health care products को इस्तेमाल करने से पहले अपने डॉक्टर से ज़रूर consult करें आज के वीडियो में हम लोग बात करेंगे नेकसिटो प्लस टेबलेट के बारे में ये Sun Pharmaceutical Industries Limited का एक product है तो चलिए अब हम लोग जान लेते हैं इस medicine के composition के बारे में तो इस medicine में रहता है cronazipam 0.5 mg and acetylopram 5 mg तो चलिए अब हम लोग जान लेते हैं इस medicine के uses के बारे में मतलब इस medicine को कौन से बिमारी को treatment करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है उसके बारे में इस medicine को anxiety disorder मतलब की चीनता बिकार को treatment करने के लिए doctors के दुआरा prescribe किया जाता है चीनता बिकार का कुछ लक्सन जैसे की घबराहट, डर या फिर बेचैनी किसी भी problem के बारे में बार-बार सोचते रहना और खुद को सोचने से नहीं रोक पाना खुद को किसी काम में ध्यान केंद्रित करने में असमर्तता बिनाश या फिर खत्रे की भाबनाए समानिय से अधिक तेजी से या फिर बहुत ही ज़्यादा तेजी से एक तरह का anti-depression drug है एक ऐसा दवा जो कि मानसीक अवसात को कम करने में मदद करता है उसके साथ-साथ इस medicine में रहता है klonazipam klonazipam एक तरह का anti-convulsant, muscle relaxant and angiolatic agent है मतलब कि एक ऐसा दवा है जो कि चीनता बिकार को कम करता है उसके साथ-साथ mass patient को आराम देता है उसके साथ-साथ नीन्द की कमी और नीन्द की विकार को ठीक करता है तो चलिए अब हम लोग जान लेते हैं इस medicine के side effects के बारे में इस medicine को इस्तेमाल करने से नीन आना, जी मिचलाना delayed ejaculation मतलब की bilambit skhalan confusion मतलब की भरम योन इच्छा में कमी थाकान memory impairment मतलब की smriti में हानी ये सब common side effects दिखाए दे सकता है तो चलिए अब हम लोग जान लेते हैं इस medicine के warning के बारे में मतलब कुछ चेतावनी के बारे में कब आप कोई medicine इस्तेमाल करना चाहिए कब आप कोई medicine नहीं इस्तेमाल करना चाहिए सब चीज के बारे में इस medicine को alcohol पीने के साथ इस्तेमाल नहीं करना चाहिए अगर आप pregnant है या फिर अपने बच्चों को दूद पिला रहे है तब इस medicine को बहुत ज़दा चेतावनी के साथ इस्तेमाल करना चाहिए अगर बहुत ज़रुरत हो तो doctor के साथ consult करने के बाद या आप इस medicine को इस्तेमाल कीजिए इस medicine को इस्तेमाल करने से आपके आँख में धुंदली पन महसूस हो सकता है या फिर आपको नीन दा सकता है इसलिए इस medicine को इस्तेमाल करने के बाद किसी भी तरह का driving या फिर machinery का operate मत कीजिए अगर आपको किसी भी तरह का लीबार का problem है या फिर पहले थे तो doctor के साथ consult करने के बाद या आप इस medicine को इस्तेमाल कीजिए अगर आपको किसी भी तरह का kidney का problem है तब इस medicine को बहुत ज़रा चेतावनी के साथ इस्तेमाल कीजिए, अपने doctor से consult किये बिना इस medicine को इस्तेमाल मत कीजिए, इस medicine को इस्तेमाल करने से किसी-किसी patient में suicidal tendencies आ सकता है, अगर आपको भी ऐसा problem दिखाई दे रहा है, तो अपने doctor से जरूर consult कीजिए, और अपने doctor से हर ए symptoms आ सकता है, तो अपने doctor के निगरानी में इस दबा का उपचार धीरे-धीरे बंद कर देना चाहिए, अपने doctor से consult किये बिना इस दबा का उपियोग बंद ना करे, इस medicine के बार में और भी ज़्यादा जानकारी लेने के लिए, आप लोगों को नीचे description box में, medicine सेर नाम का एक doctor या फिर pharmacist के साथ जरूर consult करे, फिर आप इस medicine को इस्तेमाल करे, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगाए तो इस वीडियो को like कर सकते है, अगर आपके मन में कोई भी question हो तो वो हमें comment section में पूछ सकते है, उसके साथ-साथ इस वीडियो को share करे, उन लोगों के साथ ज